हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका hyper rider automobile YouTube channel में। और आज आपके लिए आया हूँ भाई टियागो, जो कि है सीएनजी। और एक काफ़ी अच्छा फीचर बताऊं, ये डुअल सिलेंडर वाली है भाई, जिसके अंदर दो सीएनजी सिलेंडर हैं। XZ plus variant. पूरी वीडियो देखो और फिर बताना भाई कैसी लगी डुअल सिलेंडर। अब इसमें भी बूट स्पेस आपको मिलेगा। स्टार्टिंग करेंगे XZ plus variant. सामने की तरफ से कुछ इस तरीके का इसका ओवरऑल लुक। LED जो DRL है वो रिफ्लेक्टर में दिए भाई, इसके जो हेडलाइट है एक रिफ्लेक्ट प्रोजेक्टर लैम्प और एक नॉर्मल रिफ्लेक्टर। नीचे फॉग लैम्प भी दे दिया, क्रोम की फिनिशिंग वही सामने पूरी क्रोम की एक ट्रीटमेंट ग्रिल, ये छोटे छोटे ट्राई एरो पैटर्न ये भी क्रोम में, टाटा का लोगो और नॉर्मल कुछ इस तरीके के नीचे हमें दे दी इसकी लिप। ये हो गया भाई इसका फ्रंट। चलेंगे साइड में, साइड में आएंगे सबसे पहले ये दिखेंगे हमें इसके टायर। टायर की बात करें, गुडईयर कंपनी के टायर है भाई, और सामने की तरफ डिस्क, पीछे ब्रेक। टायर सेक्शन की अगर आप बात करोगे तो टायर सेक्शन इसमें आपको दिया है 175 55 R14, 14 inch के टायर इसके अंदर देखने को हमें मिल जाएंगे जो कंपनी ने हमें यहाँ पर दिए हैं। बात करेंगे इस साइड से तो नॉर्मल वही पुराने वाली देखने को मिल जाएगी भाई। ORVM की बात करें, ब्लैक कलर का ORVM दिखेगा, साथ में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा LED indicator. ये सारी चीजें हो गई यहाँ पर। यहाँ पर डोर की बात करेंगे तो ये आपको क्रोम का डोर हैंडल मिल जाएगा, साथ में ये कुछ इस तरीके का इसका प्रॉपर डोर हैंडल यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ये सामने के बात, पीछे वाले की बात करें तो पीछे भी सेम कुछ इस तरीके का हमें वही पुराने वाला नॉर्मल क्रोम के plating, body colour door handle. यहाँ बात करोगे वही 50 लाख CARS की ब्रांडिंग, और ये पीछे इस तरीके का A pillar body colour, B pillar black, C pillar body colour आपको यहाँ दिख जाएगा। ये इसका ओवरऑल लुक। पीछे वाले टायर की बात करें, सेम वही 14 इंच का टायर मिलेगा भाई, पीछे ड्रम ब्रेक के साथ अलॉय व्हील यहाँ पर हमें दिया है। अब बात करें इसके बैक साइड की, तो बैक साइड में आओगे तो सबसे पहले यहाँ आपको ICNG की ब्रांडिंग जो कुछ इस तरीके की, वही टेल लाइट जो पुराने वाली टियागो में आती थी, CNG की ब्रांडिंग, बीच में टाटा का लोगो, टियागो की ब्रांडिंग। ऊपर बात करेंगे XZ plus variant है भाई ये, तो वाइपर, वॉशर, डिफॉगर तीनों इसके अंदर है। हाई माउंट स्टॉप लैंप आपको यहाँ मिल जाएगा। वोकल फॉर लोकल की ब्रांडिंग, CNG की ब्रांडिंग यहाँ पे। ये लॉक ओपन करने का, नीचे आपकी नंबर प्लेट की जगह और पूरी क्रोम की लिप आपको यहाँ पर दी है। ये इसका ओवरऑल डिजाइन इस साइड से पूरा। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो भाई 40 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी। ये इसका ओवरऑल लुक। अब चलेंगे गाड़ी के अंदर और सारी बात करेंगे वहां पर। उससे पहले आपको दिखा दूं इसकी चाबी। तो ये कुछ इस तरीके की इसकी की हमें दिख जाएगी, जो कि फ्लिप की के साथ आती है। बटन की बात करें, लॉक अनलॉक और फॉलो मी लैंप। और दूसरी अगर की की बात करोगे तो ये आपको दी है नॉर्मल वाली की। अब चलते हैं भाई गाड़ी के अंदर।
और सबसे पहले आपको दिखाऊं इसका डोर, तो ये डोर कुछ इस तरीके का आपको इसका दिख जाएगा, डुअल टोन में है। यहाँ पर कोई सॉफ्ट टच नहीं, पूरा हार्ड प्लास्टिक है। चारों पावर विंडो, नीचे की तरफ स्पीकर और ट्विटर आपको भी पता है पिलर में मिलता है। ये आपको ORVM के कंट्रोल जो कि साइड वाले ORVM है, क्रोम का डोर हैंडल, नॉर्मल लिप और नीचे बोतल होल्डर, 0.5 लीटर आधे लीटर की बोतल डाल सकते हो। और यहाँ कुछ आपका पेपर रखने की जगह है। ये है सारी चीजें। अब गाड़ी के अंदर चलेंगे और बाकी फीचर बताएंगे अंदर चलने के बाद। उससे पहले बात कर लेते हैं सीट की। हाइट एडजस्टमेंट सीट इसके अंदर आपको मैनुअली मिल जाएगी। सीट देखोगे काफी अच्छी सीट, थाई सपोर्ट अच्छा मिलता है, पायलट सीट, व्हाइट कलर की स्ट्रिचेज और ये कुछ इसका बैक डिजाइन, ये पूरा। अब चलेंगे अंदर, बाकी बातें बाद में। अब आगे भाई टाटा टियागो के अंदर सबसे पहले आप देखोगे ये आपको स्टीयरिंग व्हील कुछ इस तरीके का, और लेदर रैपिंग इसके अंदर नहीं मिलती। नीचे से flat bottom, sport steering, Tata की ब्रांडिंग, जो कि कंट्रोल आपको मिल जाएंगे यहाँ, जो कि इसके कंट्रोल्स हैं। ये सारे स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल, ये फ्लैट, यहाँ पर ये चीज। यहाँ बात करोगे कंट्रोल्स मिल जाएंगे हेडलाइट के, और यहाँ पर बात करोगे तो ये मिल जाएंगे वाइपर के कंट्रोल। पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग, पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग जो आपको यहाँ दिखेगी। एयरबैग की ब्रांडिंग जो कि कुछ यहाँ दी है, तो दो एयरबैग इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। अब चाबी हमारे पास थी, अब करते हैं इसका इग्निशन ऑन और बाकी बातें करता हूँ फिर। नॉर्मल वाली चाबी इसके अंदर लगा देते हैं, तो ये लगा दी भाई की इसके अंदर कुछ इस तरीके का इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो कि पुरानी वाले में देखने को मिलता है। तो स्पीकर आपने देख लिए भाई, आवाज सुन ली, उनकी भी बताऊंगा। सबसे पहले अंदर चलते हैं, तो यहाँ पर देखोगे यहाँ आपको मिल जाएंगे नॉर्मल ये पूरा का पूरा कंट्रोल जो कि यहाँ दिया है आपको। तो इसके अंदर अगर आप देखोगे, लाइट जला दूं एक बार, तो ये देखो भाई यहाँ आपको RPM metre इस साइड में देखने को मिलेगा। यहाँ पर बात करोगे तो यहाँ आपको दिख जाएगा इसका फ्यूल मीटर ऊपर और नीचे, ऊपर CNG का और नीचे आपको यहाँ पर ये दे दिया है इसका फ्यूल का। ये सारी चीजें हो गई यहाँ पर। बाकी बीच के अंदर छोटी सी MID, TPMS भी भाई इसके अंदर दे दिया, 28 30 28 29 आपको लिखा है टाइम। तो भाई इस मॉडल के अंदर TPMS देना काफी अच्छी चीज कर दी है टाटा ने। तो ये काफी बेहतरीन चीज मुझे इसमें लगी कि TPMS भी टाटा ने यहाँ पर हमें दे दिया है। ये सारे फीचर्स हो गए। यहाँ डैशबोर्ड की बात करें, नॉर्मल ब्लैक कलर का डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। यहाँ पर बात करोगे दो AC vent जो कि क्रोम की फिनिशिंग, यहाँ पर भी एक AC vent Chrome की फिनिशिंग के साथ। 8 इंच का हार्मन पावर टच डिस्प्ले जो कि एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले दोनों के साथ हमें देखने को मिल जाएगा। 8 इंच की डिस्प्ले है और इसके अंदर स्पीकर कितने मिलेंगे, 8 इंच की डिस्प्ले, 8 स्पीकर। नीचे बटन की बात करोगे, लो बीम हाई बीम का ये बटन, सीएनजी में स्विच करने के लिए ये एक ग्रीन लाइट यहाँ आपको दिख रही होगी। लॉक अनलॉक का ये बटन, बाकी कोई बटन यहाँ पर काम का है नहीं। नीचे बात करोगे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, जो कि एसी हमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल वाला दिया है, जो कुछ इस तरीके का है भाई। तो ये है हो गया इसका एसी। नीचे की तरफ बात करोगे, 4 आपको मिल जाएंगे इसमें हमें बटन। बटन की सबसे पहले बात करें, डिफोगिंग आगे पीछे के लिए, ये सर्कुलेशन और ये हवा को सर्कुलेट करने के लिए। नीचे बात करोगे तो नीचे इसके अंदर दे दिया भाई हमें, ये देखो चार्जिंग पोर्ट, साथ में 12 वोल्ट का पावर सॉकेट। यहाँ कुछ आपके फोन रखने की जगह है। अब बात करेंगे इसकी, ये है इसका गियर नॉब, 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स। यहाँ पर आपको कुछ जगह है, 2 कप होल्डर, एक नॉर्मल। यहाँ पर बात करोगे कुछ सिक्का या चाबी रखने की जगह, ये आपको इसका नॉर्मल हैंड ब्रेक, कुछ इस तरीके की सारी चीजें। यहाँ बात करोगे ये इसकी सीट साइड वाली, वहां पर दिख जाएगा आपको क्रोम का डोर हैंडल, सारी चीजें, और ये हो जाएगा नॉर्मल, बिल्कुल इजीली ऊपर जाने वाला। इनकी बात करें तो यहाँ पर टिकट होल्डर, यहाँ पर बात करोगे तो मिरर, बाकी और कुछ नहीं है। IRVM की बात करें, मैनुअल IRVM देखने को मिलेगा। आगे से सारी चीजें ये, एक क्लिक पूरा ये ओपन, कूल्ड भी दे दिया है अंदर से, और जगह भी काफी है, और टायर मोबिलिटी किट भी इसके अंदर दी है। तो ये चीज सबसे अच्छी लगी मेरे को। अब चलता हूँ पीछे और बाकी पीछे की सीट की बताता हूँ। हाँ, सीट की कंफर्ट की भूल गया था, तो सीटिंग कंफर्ट देख लो भाई, थाई सपोर्ट प्रॉपर है। अब चलेंगे गाड़ी के पीछे की ओर। बाकी नीचे बात करोगे तो यहाँ ये तीनों आपको देखने को मिल जाएंगे पेडल्स, और साथ में यहाँ पर हमें दे दिया भाई इसका डेड पेडल, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो अब चलते हैं पीछे और बाकी बात करेंगे पीछे वाली सीट पे। बात करेंगे पीछे वाले डोर की, तो वही 90 डिग्री ओपनिंग वाला डोर। यहाँ पर बात करोगे सबसे ऊपर ट्विटर ग्रिल, यहाँ बात करोगे वही नॉर्मल आपको देखने को मिल जाएगा। ये ब्लैक कलर में पकड़ने के लिए पावर विंडो, स्पीकर ग्रिल, आधे लीटर की बोतल का स्पेस और ये सारी चीजें। भाई सीट की बात करें, काफी अच्छी सीट है और सॉफ्ट भी बहुत ज्यादा। बैठता हूँ फिर बाकी आगे आगे करूंगा बात। मैं आ गया गाड़ी के अंदर। नी रूम इतना मिल जाता है, जो कि मैंने थोड़ा सा पीछे भी किया है। थाई सपोर्ट की बात करो, थाई सपोर्ट पूरा भरपूर है इस गाड़ी के अंदर, जो काफी अच्छी चीज आपको मिलेगी। नी रूम, थाई सपोर्ट दोनों चीजें काफी अच्छी हैं। लेग रूम की बात करें तो पीछे वाले पैसेंजर को अगर 6 फुट का भी होगा तो काफी अच्छा लेग रूम यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो ये भी इस गाड़ी का एक प्लस पॉइंट है।
सही है।
बाकी पीछे की तरफ बात करूं, ये आपको मिल जाएगा इजीली ऊपर जाने वाला।
ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੈਟਰ ਹੈ।
लाइट की बात करें तो लाइट आपको एक मिडल में दी है, दोनों कंपार्टमेंट को सेपरेट करने के लिए साथ में LED light दी है। ये भी अच्छी चीज़ है। इस सेगमेंट में ज़्यादातर आपको हेलोजन बल्ब भी देखने को मिलते हैं। तो ये सारे भाई साइड फीचर। अब चलते हैं इसके बूट में, बाकी बात करेंगे बूट में जाने के बाद। तो भाई हमारे साथ एक कस्टमर भी हैं भाई, जिनकी सरदार जी हमारे पास, जिनकी हाइट है 6'1।
क्योंकि मैंने ये देखा है।
तो ये आप गैप देख सकते हैं, आपको सिर्फ इतना गैप मिलेगा। और जैसे आपको पता है भाई, जैसे पग बंधेगी तो पग के बाद गैप नहीं रहेगा, तो 6'1 के बंदे के लिए सिर्फ इतना ही गैप आपको मिलेगा। तो इस हिसाब से आप आइडिया लगा लो कि टियागो के अंदर आपको हेड स्पेस जो कंडक्टर और ड्राइवर सीट पे है वो कितना मिलता है। अब करेंगे गाड़ी का बूट ओपन, और असली चीज जो मैं आपको दिखा रहा था वो दिखाता हूँ। दोनों चीज आपकी यहीं से ओपन हो जाती है। और भाई 4 स्टार वाली थर्ड आपने सुनी ली, और ये हमने किया इसका बूट ओपन। और ये है भाई असली चीज जो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी इसके बूट के अंदर। तो सबसे पहले आप देखो इसका बूट स्पेस, कि आपको कितना बूट स्पेस इसमें मिलता है। तो बूट की बात करें तो ये देखो भाई, थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ आपको दिख जाएगा, तो इतना ये ऊपर उठा हुआ है भाई बूट में। नीचे की तरफ बात करोगे तो ये देखो मैं दिखा दूं, ये इतना ऊपर है। तो ये आपका गैप मिलेगा आपको इसके अंदर कि आपको कितना मिलता है, इतना गैप मिलेगा ऊपर। और इसको उठाओगे तो ये मिल गया आपको डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी, जो कि टियागो के अंदर भी अब आ चुकी है। 210 लीटर के बूट स्पेस के साथ ये गाड़ी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। 210 लीटर का बूट स्पेस बेस्ट चीज मुझे ये लगी। वैगनार हो, कोई भी इसके कंपटीशन की गाड़ी हो, इतना बूट नहीं देती। अब चलते हैं बोनेट में और पावर फिगर की करेंगे बात की पुरानी से चेंज है नहीं है, कैसी है कैसी नहीं है। तो हमने कर लिया इसका बोनेट ओपन। सबसे पहले देखो भाई, ये आपको बोनेट इंसुलेशन मिलेगा, काफी अच्छी चीज है। नीचे की तरफ बात करें, ये है इसका इंजन। पावर फिगर की बात करें, आपको पता है 1200 सीसी का इंजन है, 75 bhp की पावर और 95 न्यूटन मीटर का टॉर्क इसके अंदर मिलेगा। ABS EBD वो मिलते हैं आपको इस गाड़ी में स्टैंडर्ड, जो कि भाई हमारी देती है गाड़ी। साथ में इसमें ESP और brake assist, electronic stability program और ब्रेक असिस्ट मिल जाएगा। और TPMS मैंने आपको दिखा दिया था, हैचबैक सेगमेंट में TPMS मिला है। नीचे देखोगे तो यहाँ पर आपको इंजन गार्ड नहीं मिलता, वो आप लगवा लेना। और कुछ इस तरीके का इस गाड़ी का आता है भाई ओवरऑल लुक। और बात करें DRL की, जो कि इसमें दिए हैं, ये कुछ इस तरीके के LED DRL आते हैं। तो ये है इसका overall look Tiago XZ plus twin cylinder engine वाली, जो कि हमारी गैस की इंजन है ट्विन सिलेंडर, वो वाली कार का। तो ये थी हमारे पास नई Tiago XZ plus twin cylinder वाली। तो भाई जिसको ये गाड़ी पसंद आई हो, लेना चाहते हो, डिलाइट टाटा का शोरूम है जनकपुरी में, अभी आओ खरीदो, आपको यहाँ ये गाड़ी मिलेगी। और एक और वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, ट्विन सिलेंडर की टाटा की ही वीडियो लेके आऊंगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, thank you.